Hello friends, this is Chetan. News ये है कि Election Commissioner Arun Goel ने resign कर दिया है और अब भारत का चुनाव आयोग सिर्फ वन मेंबर पैनल बन के रह गया है, क्योंकि इससे पहले फरवरी में एक सीट खाली हो गई थी और अब अरुण गोयल का इस्तीफा, यानी अब सिर्फ चुनाव आयोग में चीफ election commissioner रह गए हैं। बहुत ही बड़ी ये न्यूज है क्योंकि कुछ ही टाइम बाद भारत में लोकसभा election होने वाले हैं। ऐसे में किसी इलेक्शन कमीशन के द्वारा resign करना अपने आप में बहुत सारे सवाल खड़े करता है। आप ये देख सकते हैं कि election commissioner and other election commissioner appointment, condition of service and terms of office act 2023 की धारा 11 के तहत अरुण गोयल द्वारा दिए गए त्याग पत्र को राष्ट्रपति स्वीकार करते हैं। इन्होंने अपना त्याग पत्र किन कारणों से दिया यह अभी तक साफ नहीं है। लोकसभा के चुनाव के पहले भारत के संवैधानिक आयोग में ऐसी हलचल बहुत चिंताजनक बात है, क्योंकि भारत के चुनाव आयोग में तीन लोग होते हैं, एक मुख्य चुनाव आयुक्त और दो अन्य। ऐसे में अगर लोकसभा चुनाव के ठीक पहले कोई चुनाव आयुक्त resign करता है तो इससे क्या माना जाए, पर्सनल रीजन या फिर कोई और बात? अगर पर्सनल रीजन को छोड़ दें तो सवाल ये उठता है कि ऐसे टाइम में क्या अरुण गोयल को इस्तीफा देना था? वो ऐसी कौन सी सिचुएशन आ गई थी जिनके चलते इन्हें resign करना पड़ा? क्योंकि भारत जैसे एक बड़े लोकतंत्र में चुनाव करवाना कोई बच्चों का खेल नहीं है। पिछले चार साल में अशोक लवासा के बाद ये दूसरे निर्वाचन आयुक्त हैं जिन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। पिछले कुछ टाइम से आपने देखा होगा कि किस तरह चुनाव आयोग पर बहुत सारे क्वेश्चन रेज हो रहे थे। ऐसे में अचानक कोई निर्वाचन आयुक्त इस्तीफा दे देता है तो ये बहुत सीरियस कंसर्न है। इस न्यूज़ में कोई डेवलपमेंट्स होती है तो हम जरूर डिस्कस करेंगे। सो आज के लिए इतना ही। Thank you.